तुर्की के बार्टिन प्रांत में एक कोयला खदान में विस्फोट हो गया। इस हादसे में कम से कम 28 लोगों की मौत हो गई, जबकि अन्य घायल हुए हैं। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार शुक्रवार को विस्फोट के समय करीब 110 लोग खदान में कार्यरत थे, जिनमें से अधिकतर 300 मीटर से अधिक गहरी खदान में हैं। तुर्की के स्वास्थ्य मंत्री फहाटिन कोका ने बताया कि 11 लोगों को बचा लिया गया है और उनका इलाज किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि आपातकालीन कर्मचारी रात भर फंसे हुए लोगों को बचाने के प्रयास में लगे रहे। रिपोर्ट के अनुसार वीडियो में दिखाया गया है कि लापता लोगों के परिजन और मित्र भी घटनास्थल पर पहुँच गए हैं, जो कि अपने प्रियजनों की खबर का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि धमाका करीब 300 मीटर की गहराई में हुआ है। आंतरिक मंत्री सुलेमान सोयलू ने कहा कि कम से कम उनचास लोग 300 से साढ़े तीन सौ मीटर के बीच जोखिम वाले क्षेत्र में काम कर रहे थे। विस्फोटक के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है और स्थानीय अभियोजक के कार्यालय ने जाँच शुरू कर दी है। ये सरकारी खदान तुर्की हार्ड कोल एंटरप्राइजेज है। तुर्की के बार्टिन प्रांत में एक कोयला खदान में विस्फोट हो गया। इस हादसे में कम से कम 28 लोगों की मौत हो गई, जबकि अन्य घायल हुए हैं। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार शुक्रवार को विस्फोट के समय करीब 110 लोग खदान में कार्यरत थे, जिनमें से अधिकतर 300 मीटर से अधिक गहरी खदान में हैं। तुर्की के स्वास्थ्य मंत्री फहाटिन कोका ने बताया कि 11 लोगों को बचा लिया गया है और उनका इलाज किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि आपातकालीन कर्मचारी रात भर फंसे हुए लोगों को बचाने के प्रयास में लगे रहे। रिपोर्ट के अनुसार वीडियो में दिखाया गया है कि लापता लोगों के परिजन और मित्र भी घटनास्थल पर पहुँच गए हैं, जो कि अपने प्रियजनों की खबर का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि धमाका करीब 300 मीटर की गहराई में हुआ है। आंतरिक मंत्री सुलेमान सोयलू ने कहा कि कम से कम उनचास लोग 300 से साढ़े तीन सौ मीटर के बीच जोखिम वाले क्षेत्र में काम कर रहे थे। विस्फोटक के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है और स्थानीय अभियोजक के कार्यालय ने जाँच शुरू कर दी है। ये सरकारी खदान तुर्की हार्ड कोल एंटरप्राइजेज है।